कुट्टे रात में क्यों रोते हैं? कभी सोचा है रात में गर के बाहर कुट्टे क्यों रोते रहते हैं? कुछ पैरनॉर्मल एक्सपर्ट ये मानते हैं कि कुट्टों का सिक्सेंस होता है और वो रात में कुछ पैरनॉर्मल चीज़ों को देख या फिल कर सकते हैं यानि भूत या आत्मा जैसी पेरनॉर्मल चीजों को वो फील कर सकते हैं बट इस बात को आमारी दादी नानी हमेशा से कहते आ रहे हैं कि जब भी रात में कुट्टे भॉकते हैं तो शायद उन्होंने भूत प्रेत या आत्मा जैसी चीजों को देखा होगा बट साइन्स की माने तो ये सच नहीं है बट मेरी मानों तो इस वीडियो को पूरा देखना जिसे आपको कुट्टों के रात में रोने का साइन्टिफिक रिजन पता चल सके साइन्स की माने तो पहली बात तो ये है कि कुट्टे रोते नहीं वो हाउल करते हैं असल में रात में वो ऐसी आवाज निकाल कर सड़क या इलाकों में दूर अपने साथियों तक मैसेच पहुंचाते हैं या साथियों के लिए या संदेश है कि वो कहां पर और दूसरी बात तो यह है कि कुट्टे के रोने का में विजन ये भी हो सकता है कि जब ब्लॉक्स को कोई दर्द होता है या पेन होता है तो वो रोते हैं या हाउल करते हैं दरसल डॉफ एक सोशल एनिमर है जो अकेले रहना तो कभी पसंद नहीं करते हैं इसलिए घर में या बहार सड़क पर जब कभी भी वो अकेले होते हैं तो अकेला पन मैसूस करते हैं इस वज़े से वो हाउल करते हैं एक वैग्यानिक मत ये भी है कि कुटे जब अकेले होते हैं तब एक आवाज करते हैं जिसे कुटों का रोना भी कहा जोता है इसके अलावा जब उन्हें भूक लगती है या उनकी तब्यत खराब होती है तो ऐसे सिचुएशन में भी वो रोते हैं तो डॉक्स के रोने का सा कमेंट करके जरूर बताना आगे ऐसा ही वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए